Hello friends, market की बात करते हैं, शेयर बाजार की बात करेंगे, Indian overseas Bank की बात करते हैं दोस्तों, IOB की बात करते हैं। स्टॉक प्राइस 24-25 रुपीज़ के आसपास है। 31 मई 2023 को, 31 मई 2023 को बाजार में मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। निफ्टी इंडेक्स 18,500 के आसपास है। पिछले 2 महीने में अप्रैल और मई में मार्केट में एक तरह से तेज़ी ही रही है, शेयर बाजार ऊपर की तरफ ही रहा है और बीच बीच में एक तरह से मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। फिलहाल 31 मई 2023 की बात कर रहे हैं तो मुनाफा वसूली है निफ्टी इंडेक्स में। और इस वीडियो में बात करेंगे IOB की, इंडियन ओवरसीज़ बैंक की। स्टॉक प्राइस 24-25 रुपीज़ में है। इसका भी 52 वीक हाई दोस्तों, साल भर का जो हाई बना था 36 रुपये 70 पैसे का बना था। तो पिछले कुछ महीनों से इसमें भी गिरावट रही है। तो शेयर प्राइस के अनुसार एनालिसिस करेंगे, आगे शेयर प्राइस कैसा रहेगा, तो जो नतीजे आए थे उसके अनुसार भी एनालिसिस करेंगे दोस्तों। तो IOB की बात करते हैं, psu bank है, इंडियन ओवरसीज़ बैंक, और कुछ मित्रगण, सब्सक्राइबर्स, दोस्त इस बैंक के शेयर के बारे में जानकारी लेना चाह रहे थे, पूछना चाह रहे थे कि शेयर आगे कैसा रहेगा। तो फाइनेंशियल नंबर की बात करेंगे, मार्केट के प्राइस परफॉर्मेंस और शेयर प्राइस 24 रुपीज़ में है। और टेक्निकल चार्ट के अनुसार, चार्ट पैटर्न के अनुसार भी बात करेंगे शेयर आगे कैसा रह सकता है दोस्तों। चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब और लाइक का बटन दबाएं Stock market के अपडेट के लिए। IOB की बात कर रहे हैं दोस्तों, 24-25 रुपीज़ में स्टॉक प्राइस है। सबसे पहले नतीजों की बात कर लेते हैं। सबसे पहले फाइनेंशियल नंबर की बात करते हैं। इंटरेस्ट अर्न चौथी तिमाही में Q4 FY23 में 5,192 करोड़ का था। अदर इनकम को अगर हम प्लस करके देखते हैं, टोटल इनकम 6,622 करोड़ का था। और दिसंबर के क्वार्टर में जो टोटल इनकम था 6,000 करोड़ का था, 6,006 करोड़ का था और 5,718 करोड़ का एक साल पहले था। तो टोटल इनकम बढ़कर आया था IOB का चौथी तिमाही में Q4 FY23 में ग्रोथ थी। सीधे से देखिए इसका प्रॉफिट की बात कर लेते हैं और नेट प्रॉफिट था 650 करोड़, 650 करोड़ का प्रॉफिट आया था। 555 करोड़ का दिसंबर क्वार्टर में था, एक साल पहले 552 करोड़ का था। तो प्रॉफिट भी बढ़कर आया था दोस्तों। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट ग्रॉस एनपीएज और नेट एनपीएज की बात कर लेते हैं। तो इंडियन ओवरसीज़ बैंक का जो ग्रॉस एनपीएज है 7.44 का है फोर्थ क्वार्टर में Q4 FY23 में, और नेट एनपीएज था 1.83 का और साल भर पहले 9.82 का था और नेट एनपीएज 2.65 का, और दिसंबर क्वार्टर में 8.99 का और 2.43 का नेट एनपीएज। तो एसेट क्वालिटी में लगातार सुधार हो रहा है इंडियन ओवरसीज़ बैंक का और 7.44 में ग्रॉस एनपीएज है, और 1.83 में नेट एनपीए। तो लगातार सुधार हो रहा है ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए में, एसेट क्वालिटी में सुधार हो रहा है। और अर्निंग पर शेयर की बात करें 0.34 का है और 0.29 का दिसंबर क्वार्टर में था, एक साल पहले 0.29। तो अर्निंग पर शेयर में भी सुधार हो रहा है। तो ये चौथी तिमाही के नतीजे थे IOB के दोस्तों। Q4 FY23 में ग्रोथ रही थी। तो ये चौथी तिमाही Q4 FY23 के नंबर्स थे, फाइनेंशियल रिजल्ट था IOB का, इंडियन ओवरसीज बैंक का, जिसमें टोटल इनकम भी बढ़कर आया था और प्रॉफिट मुनाफा भी बढ़कर आया था, एसेट क्वालिटी में भी सुधार रहा था दोस्तों। तो इम्प्रूवमेंट हो रहा है IOB में। और इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए पिछले एक साल से लगातार कम हो रहा है, जैसे कि अभी भी बात की दोस्तों। तो ये चौथी तिमाही के नंबर्स थे। अब बात कर लेते हैं इसके मार्केट कैप की और दोस्तों बात करते हैं फंडामेंटल्स की। मार्केट कैप 46,121 करोड़ का है। इसका जो प्राइस है इंडियन ओवरसीज बैंक का 24 का है। तो 46,121 करोड़ का मार्केट कैप है 31 मई 2023 तक और इसका फेस वैल्यू 10 रुपीज़ का है और बुक वैल्यू पर शेयर है 13 का। तो दुगने में ही कारोबार कर रहा है इंडियन ओवरसीज बैंक का जो शेयर प्राइस है 24 रुपीज़ में शेयर प्राइस है दोस्तों। बुक वैल्यू पर शेयर है 13 का और इसका EPS है 1.11। तो अपने बुक वैल्यू से दुगने में कारोबार कर रहा है शेयर इंडियन ओवरसीज बैंक का। और इसका प्राइस परफॉर्मेंस की बात करते हैं, जिन्होंने ले रखा है इंडियन ओवरसीज बैंक को पिछले 3 साल का रिटर्न 234% है। पिछले 3 साल से तेज़ी देखने को मिल रही है, जबकि अपने हाई से नीचे की तरफ 10 पॉइंट नीचे की तरफ कारोबार कर रहा है और एक साल का रिटर्न 33% है। और पिछले 3 महीने का रिटर्न की बात करते हैं तो माइनस में, पिछले 3 महीने से इसमें दबाव है 5 से 6% का दोस्तों। तो ये price performance, book value per share और चौथी तिमाही के नंबर्स थे। फंडामेंटली बात करते हैं तो अपने बुक वैल्यू से दुगने में ही कारोबार करता है और एसेट क्वालिटी में भी सुधार हो रहा है। तो आगे पोटेंशियल है, बट ये है कि जिस तरह के नंबर Q4 में थे उसी तरह से इम्प्रूवमेंट होता है तो शेयर प्राइस अपने आप ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है इंडियन ओवरसीज बैंक का। अब एक नज़र शेयर प्राइस के अनुसार भी बात कर लेते हैं। तो बात करते हैं शेयर प्राइस के अनुसार बात करते हैं। इंडियन ओवरसीज बैंक का ये एक साल का ग्राफ है और शेयर प्राइस का जो ट्रेंड रहा है, देखिए इसका जो 52 वीक लो है 15 रुपया 25 पैसा और 52 वीक हाई 36 रुपया 70 पैसा। तो तेज़ी तो बनी है पिछले एक साल में, 15 रुपये से भागकर 36 रुपये तक पहुंचा और दिसंबर के महीने में इसने हाई बनाया। उसके बाद देखिए स्टॉक एक तरह से डाउन ट्रेंड में है और जो सपोर्ट रहेगा 21-20 रुपीज़ का रहेगा, 21 रुपीज़ का सपोर्ट रहेगा और ऊपर की तरफ 25 रुपये 80 पैसे के ऊपर टेक्निकली ये निकलेगा तब इसमें एक तेज़ी देखने को मिल सकती है 27 से 30 रुपीज़ तक ऊपर की तरफ। जब ये 30 रुपये के ऊपर क्लोजिंग देगा 31-32 के आसपास, तब इसमें एक बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है।
अब इसमें करना क्या चाहिए दोस्तों? देखिए, स्टॉक ऊपर के लेवल से नीचे की तरफ आया है, जो लोग ऊपर की तरफ फंस गए हैं, जिन्होंने ऊपर की तरफ लिया है, तो स्टॉक को होल्ड करना चाहिए हमारे अनुसार और समय देना पड़ेगा दोस्तों। देखिए, इम्प्रूवमेंट हो रहा है, अगर आप फाइनेंशियल नंबर को देखेंगे तो इम्प्रूवमेंट हो रहा है, एसेट क्वालिटी में सुधार हो रहा है और जैसे कि 20 से 25 रुपये वाले जो स्टॉक होते हैं उनमें एक बड़ी तेज़ी भी देखने को मिलती है और उसके बाद गिरावट आती है तो फिर वो एक रेंज में ही घूमते रहते हैं। जैसे कि IOB का स्टॉक है, अभी 20 से 25 रुपये के बीच घूम रहा है दोस्तों। तो टेक्निकली एक तरह से ये थोड़ा बहुत इसमें अभी बेयरिश मोड है, जब ये 30 रुपये के ऊपर क्लोजिंग देगा तब एक तेज़ी देखने को मिल सकती है। आने वाले समय में नतीजों में इम्प्रूवमेंट होता जाएगा, ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए कम होता जाएगा तो स्टॉक अपने आप ऊपर की तरफ होगा दोस्तों। टेक्निकली 31-32 रुपये के ऊपर क्लोज देगा तब इसमें तेज़ी देखने को मिल सकती है। और जो ऊपर की तरफ ट्रैप हो गए हमारे अनुसार होल्ड करना चाहिए। अब कोई 20-25 रुपये के स्टॉक को देखना चाहते हैं तो IOB के स्टॉक में अगर करेक्शन होता है तब देखना चाहिए, बट यही समय देना पड़ेगा दोस्तों। तो दोस्तों, ये इंडियन ओवरसीज बैंक का लेटेस्ट अपडेट है। Stock market के अपडेट के लिए DhirajSingh tech stock market को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जय हिंद, वंदे मातरम।